धन्यवाद उपदक्श मौउदे सबसे पहले मैं देश प्रदेश के भविश्य के लिए बात रिखना चाहता हूँ दोहरे मापडंड अपनाए जा रहे हैं जो हमारे सरकारी विद्याले हैं और नीजी विद्याले हैं आज हालात ये हो रहे हैं कि जो हमारे निजी विद्यालेओं में विद्यार्थी पढ़ रहे हैं जो स्थाई माननिता प्राप्त नहीं हैं उन विद्यार्थियों को मजबूर किया जा रहा है कि वो प्राइवेट फॉर्म भरें स्कूल के माद्यम से जब उनका फॉम आ रहा है हर्याना बोर्ड पे पेपर देने के लिए उन नहीं लिए जा रहे हैं सर उनका क्या कुसूर है मांडंड मापडंड तो एक से होने चाहिए चाहे वो सरकारी विद्याले है चाहे निजी विद्याले है बहुत से हमारे सरकारी विद्याले हैं जहाँ क्लासरूम पूरे नहीं, जहाँ डेस्क पूरे नहीं है, जहाँ शिक्षक पूरे नहीं है तो केबल निजी स्कूलों को ही, निजी विद्यार्थियों को ही और उनमें पढ़ रहे विद्यार्थ्यों क्यों प्रताडित किया जा रहा है, एक स्थाई समाधान निकालना चाहिए और उनके साथ इस तरह डंडात्मक कारवाही नहीं की जानी चाहिए सबी विद्यार्थियों को पेपर देने का अधिकार है हर्याना बोर्ड से उन सब को फॉर्म दिया जाए सर मेरे विधान सबाशेतर में बहुत से गाउं ऐसे हैं जहां जैसे अभी जल भराव की बात हुई यू डार्ड जोन है लेकिन जब अत्याद एक बारिश हो जाती बहुत से गाउं का पानी एके गाउं में इकठा हो जाता है उचाहे हमारे घेलडी है, हेमा माज़रा है तंदवाल है, तंदवाली है, बाबा हेडी है, सोहता है, हलदरी है तो ना तो कोई वेल बनाए गए रीचार्जिंग के लिए ना कोई बाद लगाया गया और जिसके कारण से फसलों का तो नुक्सान होता है साथ साथ जो है जानमाल का भी नुक्सान होता है जिसका की कोई स्थाई समाधान जल से जल किया जाना चाहिए सडकों की बात आई सा ये लगभग सभी शेत्रों में एक सी है बात आती है कि जी 25 करोड रुपए हर विधायक के कहने पर सडके रिपेर होंगी सडके या तो PWD की हैं या हमारे इसकी मार्केटिंग बोर्ट की सडके तो परदेश की हैं वो एक करोड में ठीक होती हूँ सर रिपेर होती हूँ एक करोड में किरा दें वो 25 में होती हूँ सर 25 में किरा दें हमें तो परदेश वासियों के लिए वो सडके ठीक चाहिए जब सडके हैं ही परदेश की तो उस पे ये एक लगाना की 25 क्रोड की ही सड़के ठीक होएगी या 5 क्रोड की होएगी स sweeping यह बतो सर्नियुद के जितने भी है सब की करें सबसे ज़्यादा पैसा आज जो खर्च होता है जो सबसे छोटी सरकार है वहाँ पर खर्च होता है जाहे वो हमारी पंचायते हैं चाहे मुनिस्बल कमिटी से हैं और बड़ी हरानी की बात है कि उनको सीए जी के पर्विव से सर बाहर रखा हुआ ऐसा नहीं होना चाहिए उनका हर साल ऑडिट जो है सीए जी के द्वारा कराया जाना चाहिए सबसे ज्यादा पैसे का दुरूपयोग वहाँ पे हो रहा है इसलिए सर हमारे यहां बराड़ा मुनिस्बल कमिटी है घर घर कुड़ा उठाने के लिए सफाई के लिए सर करोड़ो रुपय के टेंडर हुए सर जिसको टेंडर दिया जया है उसने सफाई करमचारियों तक वो तनखा नहीं दूँ दो ट्रालिया है सर क एक ट्रेक्टर दो ट्रालिया पूरे मुनिस्बल कमेटी के लिए करोड़ो रुपय में तो सर मैं तो माद करता हूं कि विजलेंस इंक्वाईरी होनी चाहिए दूद का दूद और पानी का पानी को